नमस्कार, SPN9news में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। क्या चाचा भतीजे में बढ़ती दूरियों का कारण भारतीय जनता पार्टी है? क्या बिहार में एक पार्टी जो दो धड़ों में बट जाती है, इसका सबसे बड़ा कारण भारतीय जनता पार्टी है? लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास अध्यक्ष चिराग पासवान और राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी अध्यक्ष पशुपति पारस के बीच में सुलह न होना और बढ़ती दूरियों की वजह भारतीय जनता पार्टी नजर आ रही है। ऐसा हम नहीं बल्कि बिहार में कई बड़े संकेत दे रहे हैं। दरअसल आपको बता दें कि केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान और राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के अध्यक्ष पशुपति पारस के बीच सुलह की गुंजाइश खत्म हो गई है। बीते दिनों पशुपति पारस ने एक इंटरव्यू में साफ कहा, पार्टी टूट कर जुड़ सकती है लेकिन दिल टूट कर कभी भी नहीं जुड़ सकते हैं। अब सुलह के लिए बहुत देर हो चुकी है। pashupati kumar paras के चिराग पासवान को लेकर दिए गए जवाब पर अब राष्ट्रीय जनता दल ने बीजेपी पर निशाना साधा है। आरजेडी ने बीजेपी पर साजिश रचने का आरोप लगाया है। आरजेडी ने कहा कि चिराग पासवान और पशुपति पारस के बीच झगड़ा लगाकर बीजेपी अपना राजनीतिक हित साधना चाहती है। अगर भारतीय जनता पार्टी में अगर अपने मकसद को लेकर आगे ना बढ़ती तो आज चिराग पासवान और पशुपति पारस एक साथ होते। आरजेडी के मुख्य प्रवक्ता शक्ति सिंह यादव ने आरोप लगाते हुए कहा, बीजेपी पहले अपने सहयोगियों की पीठ थपथपाती है, फिर मौका मिलते ही उनका अस्तित्व खत्म कर देती है। शक्ति यादव ने कहा कि बीजेपी यही खेल चिराग पासवान और पशुपति पारस के साथ भी खेल रही है। बीजेपी आजकल चिराग पासवान को उनकी हैसियत दिखा रही है, तुम कृपा पात्र हो, तुम्हारी राजनीति में कोई हैसियत नहीं है। इस बीच शक्ति सिंह ने कहा, बीजेपी अब nitishkumar को भी परेशान कर रही है। nitishkumar की पार्टी जेडीयू के कई नेता, विधायक, मंत्री जिनके संबंध बीजेपी से हैं, बीजेपी तोड़ मोड़ में ही विश्वास रखती है, उनकी आस्था जन विश्वास में नहीं है। यहाँ पर गंभीर आरोप आरजेडी के प्रवक्ता लगाते हुए नजर आ रहे हैं। इस कड़ी में क्या चिराग पासवान और पशुपति पारस कभी एक नहीं होंगे या नाराजगियों को दूर करते हुए दोनों हाथ मिलाते हुए विधानसभा चुनाव के मद्देनजर भी नजर आ सकते हैं।